और वस्देव जी माराज पदारे हैं वस्देव जी ने गरगाचारे जी को भेजा है गरगाचारे जी पदारे हैं नंद बाबा ने गरगाचारे जी से प्रार्थना किये आप करपा करें हमारे दोनों बालकों का नामकरण करें गरगाचार जी बोले नंदे जी कंस बहुत दोष्ट है अगर आपके बालकों का नामकरन हम करेंगे तो उसे अवश्च संदे हो जाएगा कि ये दोनों बालक यदवन्शियों के हैं क्योंकि हम यदुवंशियों के आचारे हैं, ब्रिजवासियों के आचारे शांडिल लिमुनी हैं, पर नंद बाबा आगरे पकड़ गए, जिद पकड़ गए, नहीं नहीं माराज ठाकुल भगवत इच्छा से आप पधा रहें, आप ही के द्वारा दोनों बालकों का होना चाहिए, बात पक्की हो गई, गवशाला में गईयाओं के खिरक में, नामकरण का सब व्यवस्था की गई, ये शोदा मैया के मन में बात बैठी नहीं, मैया सोच रही है, एक तो लाला है, वाको नामकरण के से गुप चप करें, नंद जी ऐसे हम नामकरण नहीं हमारे लाला को जब नामकरण होगो तो पूरे ब्रज में एक महिना को बंडार होगो, कोई ब्रजवासी के गर में चूलो नहीं जले को सब हमारे गर में बोजन करवे आएंगे, और आप का कहरो गुप चुप नामकरण, नहीं नहीं, ऐसे नहीं करेंगे, नंद बाबा ने बहुत समझायो, बहुत समझायो, फिर भी मया तो मया, गोपी तो गोबी, ये शोदा मया, रोलनी मया से बोली, देखो रोलनी जीजी, नंद जी बहुत बोरे भारे हैं, सीधे साधे हैं, कहीं ऐसो तो नहीं, कोई भी चून मांगवे वारो बाबा जी पकड़ लियो होगो, और वही के द्वारा हमारे बालक को नाम करण कराएवा सोचे मैं तो पहले परिक्षा लोगी ये विद्वान एक ही नहीं है कचु जाने के नहीं जाने तो कैसे परिक्षा लोगी बोले अगर कोई तरकाल दरश्टा होईगो तो जाने जाएगो आप और हम अपनी दोनों बालकों की अदला बदली कर ले आप मेरो लाला लेके चलो और मैं आपको लाला लेके चलो अब दोनों मैया अपने अपनी बालकों की अदला बदली करके चली हैं खिरक में पहुंची हैं बैठी हैं प्रणाम करके गरगाचार जी ने जैसे ही दृष्टी पात किया एक ही दृष्टी में पैचान गए और ये शोदा मैया से बोले मैया आया मही रोहनी पुत्रो इतनी बड़ी भूल ये तो रोहनी को छोरा है तू केसे ले आई अब मैया तो ये कही बार में समझ गई भाई ये तो कोई बहुत बड़ो संत है तो रिणी जीजी की ओर देखो जीजी ये तो ऐसो वैसो बाबाजी नहीं है ये तो बड़ो विद्वान है जोतिस शास्त्र को बड़िया ग्याता है अब मन बना लियो के हाँ नाम करन इनी के द से रमन कराएगा इसलिए इसका नाम राम होगा किन्तु बलाधिक्याद बलंविदू इसमें बल बहुत होगा इसलिए लोग इसे बल राम भी कहेंगे रोहनी जी बोली अच्छो तो बाबा आब ये शोदा मिया के लाला को नाम करन करो अब श्री ठाकर जी की और जैसे ही द अब समाधी की स्थिती तो क्या पता कितनी देर में बाहर आएं समाधी से अब दोनों मिया गवड़ा गएं कहीं ऐसो तो नहीं नाम करन करते करते सीधे उपर ही पहुँचगो होगे कभी बाबा के आगे ताली बजा में कभी हाथ ला में सांस वांस चल रही है कि नहीं चल रही है अब थोड़ी देर गरगाचार जी समाधी से बाहर आए अरे बाबा अ हमें तो बेह लग गएं इसे से करते आप सीधे गोलों कोंच वे हूं हरी नाम या तेरे लाला के बहुत से नाम है तो हम अपने गुरुदेव से पूछ रहे कि कौन सो नाम दियो जाए तो माराज कचु गुरु जी ने बतायो बोले हां बहुत सुंदर बहुत प्यारों नाम बतायो है ये जितने युग में जितने रंग से जन्म लेता इसके उतने ही नाम है पर इदानीम कृष्णताम गतह इस समय इसका सामला रंग है अतह इसका नाम कृष्ण होगा अब कृष्ण बल्ल्राम दोनों नाम सुनके दोनों मैया बड़ी प्रसन होई थोड़ी देर बाद गरगाचार जी बोले या घबड़ा गई अरे बाबाजी अभी तक तो सही बात बता रहे हो अब कहां तेरी बुद्धी चली गई यह हमारों नंद बाबा को बालक है यह वसुदेव जी कहां ते आ गए अब गोधी में शामसंदर पौड़े हुए हैं ठाकुर जी ने इशारों कियो गरगाचार जी ने तुरंद बात को बदल दियो मैया घबड़ियो मत यह तो मैं लाला के भूत की बात भूत काल की बात बताएवे लगो एदानियम कृष्णताम गता कोच जाता हो तवातमज़ अभी तो यह तवातमज़ तेरों लाला है तेरों बेटा है अभी यह वसुदेव जी को वेटा नहीं है तेरों बेटा है अब मैया की स्वास में स्वास आई नाम करन भेयो गरगाचार जी और कच्व उट पतांक कहें बोलें वाके पहले ही मैया ने गरगाचार जी को ईकप प्रणाम कर दियो मैय अपनी लाला को लेके चलती बनी अब दोनों बालक कालांतर में जब थोड़े बड़े हुए दोनों मैयाओं ने छोटी-छोटी नूपर दोनों बालकों के चरणों में बांधे दिये अब पूरे ब्रज में नाम संकीतन शुड़ू हो गया चारों गोर ब्रज में कृष्ण बल्राम, कृष्ण बल्राम, रामश्याम, रामश्याम, एक पद है सूदा जी माराज का, ब्रज में परमेश्वर हुके, ब्रजिसम औरन कोहु धाम, ब्रज में परमेश्वर हुके, सुधरे बिगडे नाम, मैया बोली ये कृष्ण बल्राम इतनो तेड़ों मेड़ों नाम जीवते मुड़े नहीं है हम तो अपका लुआ बलुआ ही कहेंगे हम कृष्ण बलराम नहीं कहेंगे तो जो ब्रजवास्य को जो नाम प्रिय लगे रुचिकर लगे वही नाम से श्री ठाकुर्जी और दाउजी महराज को पकारे अब दोनों बालक छोटे छोटे नूपरों की धुनी करते हुए ब्रज की गलियों में घूमने लगे ब्रज करदमेशू ब्रज की कीचड में घूमने लगे ब्रज में कीचड क्या है गवरज, ब्रजरज और गवमुत्र इसका सम्मश्रण ही ब्रजकी कीचड़ है ब्रजकी कीचड़ में घूमने का, लेटने का, लगने का सोभाग सबको नहीं मिलता है हम लोग तो दर्भागाए हैं, दर्भाग्य शाली हैं, जाते भी हैं तो धूल ना लग जाए, कीचड़ ना लग जाए, गंदे ना हो जाएं, कपड़े जारते बौहागते है ब्रजकी में कीचड़ बड़े सोभाग्य से लगती है शरीम होड़, बड़ी कृपा है लक्ष्मी जी वरहमा जी आजिव जिसके लिए तरसने स्वैम शी ठाकुण जी मया की नजर बचा बचा के गहिएं के गोश्ट में चले जाते हैं ठाक शाम खुकर दैवी माराज के शरिमे गोवर लगा Awesome जी दैव जींचे जिरीमें गोवर की कभी किसी गली में, किसी महुले में, किसी गोष्ट में, अक्तों ब्रजगोपियों के लिए दिन ऐसे उत्सर रूप हो गए, ये शोदा महिया लाला को डिठोना लगा देती, मस्तब पर, बाला जिप छोटा हुए, तो काजर को खालो खालो यहां ती का लगा लगा है, ये बा बाल मत निकल लगा हुए, वोगी शी नचर बहुत बुरी है, खाव देन नचर लग जाएगी, तब खाबो, खेलो, पीओ, भूल जाएगो, बढ़ा सुंदर बाल मत निकल लगा हुए, अरे मत निकसेगो कुल चंदा, लग जाएगी नजर नदननन्दा, अरे लाला, घरते बाल मत निकल लगा हुए, नचर बेस जाएगी, यह मारा कुछ बाव, मारा चका भाव है, बाहर है मदमाती गुजरिया, अखिया बनी कटारी सी, काजर रेख नुकीली पैनी, मारे चोट दुधारी सी, अरे गोबित की नजर बड़ी पैनी है, पटार की तरे पैनी इनकी दश्की है, ऐसी मार बुरी है इनकी, भूले वो सब धन्दा, हाँ हाँ, भूले वो सब धन्दा, लग जाएगी नजर नदनन्दा, सब खाबो भी वो भूले जाएगी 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 नजर लग गई तो तेरी माया हमें गारी देगी, माथे पे लगवाय डठोना मैया पे लगवाय डठोना माथे पे एक चोड़ो सो मेरी मान सावरे तू अल बेलो रसको कंदा हाल बेलो रसको कंदा लग जाएगी नजर नंद नंदा लाला ने काजर नहीं लगवायो और लाला कुवाईदना गोपीन की नजर लग गई आज भी ब्रिज में ये सब भाव ब्रिजवासी जन गाते हैं ब्रिज के अग जो भी रस है वो सब ब्रिजवासीयों के रसियाओं में बरा हुआ आज भी इन भावों को इन रसों को ब्रजुवासी गाते हैं नाचते हैं जूमते हैं बड़ा सुंदर भाव है लाला ने रोमरों आवरंब कियो और मैया को अनुमान है गए हो आज लाला को काजर रिठोना नहीं लगायो आज हमारे लाला कुक काई गोपी की नजर लग गई बड़ा सुन्दर भाव है कौन सीने मार दी ओरी टोना मेरो मचले ओ शाम सलोना कौन सीने मार दी ओरी टोना अरी मेरो मचले ओ शाम सलोना कौन सीने मार दी ओरी टोना अरी मेरो मचले ओ शाम सलोना कौन सीने मार दी ओरी टोना अरी मेरो मचले ओ शाम सलोना भूल गई मैने दियो नाया के माथे बीच डिठोना भूल गई मैने दियो नाया के माथे बीच डिठोना रोए रोए रुदन करे मेरो बारो फोर दिये हैं खिलोना कौन दिमे मर दियो री तोना मेरो मचलो शाम सलोना दूध ना पिवे लाला दही ना खावे ले ना माखन लोना दूध ना पिवे लाला दही ना खावे ले ना माखन लोना नावे ना धोवे लाला सुध विसराई आख न खुले मेरो चोना कौन सी में मार दी ओरी तोनारी मेरो मचलो शाम सलोना कौन सी में मार दी ओरी तोनारी मेरो मचलो शाम सलोना ना लाला दून पीरो ना दही खारो ना माकन खारो मैया कुछ इंता है बड़ी बुरी नजर लाला कुछ लगी है कोई गोपी की मैया बारवार कनिया पे कह रही है पहले ही समझाओ शाम न सकियन संग न चोना इनको पिन की नजर बुरी है इन गौपिन की नजर पुरी है बरगेते मानोना कौन सीने मार दियो री तोना अरी मेरो मचलो शाम सलोना ओ कौन सीने मार दियो री तोना अरी मेरो मचलो शाम सलोना मचलो शाम सलोना माल कश्न लाल की जए मैया लाला की नजर उतारे कभी गईया की पूछते जाड़ों दे कभी रक्षा कवच को पाठ करे ऐसा सुन्दर श्री अंग है वोपाल जी का लिखा है पंकांग राग रुचरा वुप गुईय दोर्भ्यां अगर लाला के शरीर पे कीचड लग जाए तो कीचड की शोभा भी लाला के श्री अंग से बढ़ जाया करती है ऐसा श्री अंग था परम पदम भूषण भूषण अंगम मैया आभूषण पहनाए हम लोग तो आभूषण पहनते हैं स्वेम सजने के लिए सुन्दर बनने के लिए और लाला को जब मैया आभूशन पेनाए तो लाला के शरीर से आभूशन की शोबा बढ़ जाए आभूशन लाला की शोबा नहीं बढ़ा है बलकि लाला से आभूशन की शोबा बढ़ जाए ऐसो सुन्दर जिनको श्री अंग है ऐसो दिव्य जिनको चिन में वपू है धीरे धीरे दोनों भाईया कृष्ण और बल्राम गोष्ट में जावे लगे नंद बाबा की बहुत बड़ी गोषाला नौलाद दोईया बंदी वहीं ही छोटे-छोटे बचड़ा जाब बंदे होते दोनों राम कृष्ण दोनों भाईया वहीं चले जाते और खड़ो है नो कैसे सीखो बचड़ाओं की पूच पकड़ पकड़ के खड़ो हैनों सीख रहें फिर बचड़ा दीरे दीरे चलें क्योंकि बचड़ा भी सोच रहें दोनों कृष्ण बल्राम जलदी-जलदी बड़े है जाएं तो हमें भी इनके साथ वन लिया कर्वे को सोभाग के मिलेगो दिन में चरवे जाएंगे लीला करेंगे इनके साथ खेलेंगे खाएंगे फिर बचरा दीरे दीरे चलें तो कनिया पूँच पकड़ पकड़ के दीरे दीरे बाल लीला है ना कभी कभी तो दो बचरों की पूँच पकड़ के आपस में बांदिया करते थे पिर एक बचला उदर बगरा एक उदर बगरा है पिर ताली बजा बजा के असते हैं बाल लीला है तरह तरह का विनोध करते हैं धीरे धीरे जब दोनों भाईया अच्छी तरह चलनों फिर नों सीख गए तो ब्रज गोपी जन अब कहीं गोष्ट में पहुंच जाएं आसपास की जिंगल में पहुंच जाएं गोपी जनन को बड़ी चिंता है गई कि अब तक तो लाला घर में ही मिल जायो करते दर्शन कर लियो करती अब चलनों फिरनों सीख गए तो कोई बरोसों नहीं कब कहा महलते बाहर निकल जाएं और बड़ा सुंदर पदहर्श्री परमानंद जी का ब्रज गोपी जनों का देनिक नियम था रोजना का नियम था लाल को मुख देखन हो आई रोज लाला को सबेरे सबेरे दर्शन करवे के लिए आयो करती मैया कहते है अरी गोपी ओ तुमको और कोई काम दाम नहीं है कर सबेरे सबेरे हमारे लाला को जगाए दो बड़ भी बोली अरी मेया तेरे लालो को मौह देख भी तियन रहों चाप भर बच्षिया जाई दगने दाम में दही विको और घर में आते आते ख़वर बिल गई कि हमारी गईया ने भी बच्चिया को जन्मे दिये हैं घर में जाये वह भी लाव, जंगल में जाये तो वह भी लाव आई हो धाय थमाय सत्की लालन देहो जगाही है तुब बातन में ज्यादा देर मत करें मेरी सब सखी खड़ी हैं एक बार लाला को मौंः देखांगी मैं नहीं जगांगी पठापची तौ अंतरयामी है ना सोनता ही बच्चन वेहस वठी बैठी नागर aover बुलाई भीतर घर में से शाम सुन्दर गोले मैं तो जगोई भया हूं गोपी भूबेज गए मैं सो ना रहा हूं तो गोपी भीतर गई और पर्मानंद सयानी ग्वालिन सेन संकेत बताई अब दर्शन ही करनो तो सोते वय को भी कर सकती पर दर्शन नहीं वहाँ कोई दूसरों चक्कर हो अब मैया के सामने गोपी कचु बोलेगी थोड़ी दही बेचवे को तो बहानो है अब मैया के सामने गोपी कैसे पूछे कि आज कहां बचरा चराएवे जाओगे तो शाम संदर को दर्शन करवे आई है और ठाकुर जी नेत्रों के इशारे से ही बता रहे हैं बाई और जाना है तो बाई ब्रकुटी को नचा देते हैं आँख से इशारा कर देते हैं आज इधर बचड़ा चरावे जाएंगे गोपी समझ जाए वहीं दही बेचवे सियानी भालन सेन संन्केट बताई गोपीबीच संन में बता दे कर नहीं है आज वहां गर्सण संध कर देयर आपि अंजनवन आज में लाला सिखर हो पर दृट को सब शोच रही हैं जन सोच रही है जना नान कोई समयान दर्शन मिले वाख मृति वहरो शिथमार आपतो गोपियों की इच्छा पुरन करने के लिए बड़ी सुंदर लीला की है और उस लीला का नाम है चोरी लीला आज लाला ने चोरी बालक कहां ते कर वो सीखे अपने घर में ही तो चोरी करनों सीखे हो अपने घर में चोरी करी और जब चोरी करी तो मैया ने जान लियो कर निया चोरी कर रहे हो है। मेईया ने लाला को अवाज जे लिए क्रश्ञ कवासि कनिया कुझ का कर रहे हो है करोशिक कि क्या कर रहे हो है क्वीज़ शाम सुद्र कश्वन नहीं बोले। मैईया ने गारी ऐ अरे पितरती अरे मेरे बाप वोल तो早 हिरा क्वrt शुत्वईव मातर वचह मैया की बात को सुनके साशंकम नवनीत चोरे विरतो विश्रम में ताम अब्रवीत सशंकित हो के शामसंदर इदर उदर देख रहे हैं हरे मैया आ गई मैया को पतो लग गए हो तो श्री ठापुर जी ने मातह कंकन पद्म राग महसा पानिर मैया तपकते बड़ो अच्छो बहानों बनायों बोलवे में भी बड़े चतुर हैं मैया चोरी नहीं कर रहे हैं अपने गर में काई बात की चोरी तो लाला छुके छुके दही की मथनिया में काई को हाथ डारे भए मईया तु नहीं जाने तेने मो को ये सोने के कडूला पहरा रखे हैं जब हम जंगल में जाएं ग्वाल-बालं के संग खेलें और जब दुपहर है जाएं तो सूरे की किरण इनके उपर पड़े तो ये बड़े गरम है जाएं तो मईया हाथ में बहुत जलन होई कल में लोट रहे हो तुमों को एक बहुत अच्छे आयृवेद के चिकित सक मिल गए बैधी जी मिल गए और बैधी जी ने कही लाला तेरे हाथ में जलन हे रही होए तो दही की सिकाई कर लियो दही बहुत थंडो होए दही की सिकाई ते तेरी जलन समाप दहे जाएगी तो लाला सिकाई हाथ की करनी पर तेरे तो मुँपे भी दही लग रहे होए मैया तू नहीं जाने थोड़ी थोड़ी जलन मुँपे भी है रही और थोड़ी थोड़ी पेट में भी है रही तो सब जगे की जलन एक ही बार में मैंने बुजा ले मैया लाला की बात सुनके अब तो चौक पड़ी छोटों सो छोड़ा कैसी कैसी बात बनावे मैया कुछ समझ में आ गया हो कि ये लाला हमारो जो है एको सुबह सुबह भूख लगे अपने हाथे ही खगाय दूंगी तो काई कुछ चोरी करेगो अब अगले दिन ते मैया ने तो बड़ी तैयारी कर ले जोड़दार तैयारी मांखन के साथ साथ सब्तरे के विविद विंजन पकवान मिष्ठान पर बड़ा सुन्दा सुदाजी का पद है मैयारी मुह मांखन भावे जो मेवा पकवान कहत तू तामे रुची नहीं आवे तू पकवान बनावे मिठाई बनावे वो मोगो अच्छो नहीं लगे मैयारी मुह मांखन भावे मुगो तो मांखन नहीं अच्छो लगे और मुगो कछो मत्तू दियो कर बड़ा सुन्दर एक भजन है जो आप सभी उसको जानते हैं और हमें भी बहुत अच्छा लगता है और यहां पे उस भजन को ज्यादा तर अधिकांश सब समझने वाले लोग बैठे हैं इसलिए इसको गाएंगे बड़ा सुन्दर भजन है वाला ने माखन भावेरे वाला ने मिश्री भावेरे वाला ने माखन भावेरे अब देखो इसमें गुजराती के शब्द हैं आप अपने आप ठीक कर लेना हमें अटनी गुजराती आती नहीं है बस हम गाएंगे और आप आनंद लेए भावे रे वालाने मिश्री भावे रे गालाने घारी धराओं घूंगरा धरूनी घेवर धरून से घारी धराओं घूगरा धरूनी मोहन थालन मान पूआपन माखन जेवा नई वालाने माखन भावे रे वालाने विश्री भावे रे वालाने शीरो धराओं शीकंड धरूनी सितर पे नी से शीरो धराओं शीकंड धरूनी माखन जेवा नई लालाने माखन भावे रे वालाने शीरी भावे रे वालाने माखन बावेरे वालाने लिश्री भावेरे जात जात नामे वाधरामु तुध सा करने जही जात जात नामे वाधरामु तुध सा करने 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 लिश्री भावेरे सोलवाना नाशाक धराउने रायता में लगाई सोलवाना नाशाक धराउने रायता में ये सोलवाना नाशाक धराउने रायता में ये सोलवाना नाशाक धराउने रायता में लोड़े सोलवाना नाशाक धराउने रायता में लोड़े बात भात नी भाजी धरू पन, बात भात नी भाजी धरू पन, वाकन जेवाने वालाने माखन भावे रे, वालाने मिश्री भावे रे एक गोपिये माखन धरोने हात जोड उभे रई विनाना तरी जा प्यारे वालाने माखन भावे रे कानाने माखन भावे रे माखन भावे रे लालाने मिशरी भावे रे कानाने माखन भावे रे माखन भावे रे माखन भावे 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 रे आप लोगों के संग से दीरे दीरे गुजराती भी आ जाएगी और मीठी भाषा तो है गुजराती वैश्णवों के तो सब बोजनों में भी मीठा मीठा होता है इसलिए उपर से नीचे तक सब बड़ा मदुर है तो माखन भी महापुरुशों के भाव हैं परमानदा जी सूर्दा जी सभी महापुरुशों ने गाया है मैयारी मुह मांखन भावे जो मेवा पकवान कहते तू तामे रुची नहीं आवे मैया मुह मांखन भावे मांखन अच्छा लगता है गौरस से बहुत प्रेम है दूद है, दई है, गृत है, छाज है, नवनीत है ठाकर जी को गौरस बहुत प्रीय है गाये प्रीय है, तो गायों का सब कुछ है गौरस सब बहुत प्रीय है गोबर गोमुत्र में लेटना भी अच्छा लगता है तो गोपियों के लिए शामसुनर चोर बने, उनके लिए चोरी करी और चोरी करी, तो अपने घर से ही चोरी करी अब जब से कनिया ने चोरी करी गोपियों सोच रही है, लाला चोरी करवे आवे हमारी घर में आवे अब पूरे ब्रज में सूर्दा जी का एक पद है ब्रज घर-घर प्रगटी ये बात जिस दिन शामसंदर ने चोरी करी है पूरे ब्रज के घर-गर में उत्सभ मनाया गया हमारो लाला चोर बन गयो चोर बन गयो अरे तो चोर बनना कोई अच्छी बात है गोपी जन तो ताली बजा बजा के नाच रही है क्यों क्योंकि चोर को बुलाईवे की जरौत नहीं ब्रज घर-गर प्रगटी यह बात ब्रज बनितास हर्शित सुनमन हर्शित सदन हमारे आमें गोपी जन यह सोच सोच के प्रसंद है रहे हैं कनिया हमारे घर आयो हमारे घर और हाथ जोड़ जोड़के मनोहार करकर के प्रात्ना करकर के चोर को कौन बुलाता है प्रात्ना कर गोपियां बुला रहे हैं, हे माखन चोर, कनिया, गोपाल जी आज हमारे गर में चोरी करना, आज हमारे गर में घर को करतार्त करना, बड़ा सुन्दर भाव है बिज्वा सी जन गाते हैं, वनशीवारे तू मेरी गली आ जारे वनशीवारे तू मेरी गली आजारे वन्षीवारे तु मेरे गली आजारे वन्षीवारे तु मेरे गली गोहन प्यारे तु मेरी गनिया जारे नई नई मत्की में दही जमायो गोरी गोरी मत्की में दही जमायो आखे भोग लगा जारे बंशीवारे तू मेरी गनिया जारे मोहन प्यारे तू मेरी गनिया जारे नोहन प्यारे तू मेरी गलिया जारे बड़े बड़े नेनों में जीनो जीनो कजरा सूरत अजब दिखा जारे सूरत अजब दिखाए जारे बंशिवारे तू मेरी गलिया जारे महन प्यारे तू मेरी गलिया जारे कौरी कौरी मत्की में दूध रख्यो है कौरी कौरी मत्की में दही रख्यो है दही रख्यो है लाला माखन रख्यो है अपने ही हाथन खाए जारे बंशिवारे तू मेरी गलिया जारे मुहन प्यारे तू मेरी गलिया जारे बंशिवारे तू मेरी गलिया जारे बंशिवारे तू मेरे घर आय जारे ओ गलिया जारे प्यारे आ जारे ओ प्यारे आ जारे ऑल गश्यनार की गोपी जन मनुहार करती है शाम सुन्दर को बुलाती है और शिठाकुर जी एक बार में अनेका नेक रूप धारण करके एक एक दिन में नजाने ब्रज़ते कितने घरों में डकेती पड़ जाती कितने ही घरों में चोरी हो जाती है और फ्रज़ते कितने दियो गूताती है और मैया सोच में पड़ जाय हमारा चोटो सो लाला रहे और इतनी घॉपी इनकी घरमें क्यसे चोरी करे मैं एक गोपी दो जाती है न हमारी ठोल को 저 Ты First में घर को जाए है शाम सुन्दर बात बनावे में बड़े चतुर है गोपी जनन को कछु बोलवे ही नहीं दे गोपी जनन शिकायत करें और ऐसी ऐसी बात मैया के सामने रखें कि पूरो को पूरो केस उल्टो पड़ जा पूरो को पूरो मुकदमा बदल जा गोपी कह रही है गोपी कह रही है ये शोदा मिया से आंगन में मटकी छीके से उतार के काहां चले चले शाम घर को उजाड के ग्वालन जपटके पकड़ लियो हाथ है दही की मटकिया में काहे डालो हाथ है गोपी मैया से शिकायत करवे गई लाला को हाथ पकड़ लियो देखो रिय शोदा मिया तेरो ही कनहिया मटकी को फोड़ आयो खोले आयो गई या और अंगूठा दिखावे मोहे ठाड़ो मुसकात है चोरी करी हमारी गईयान के बच्छडा खोल दिये और अंगूठा दिखा दिखा के और चड़ा रोले और कर ले और का करेगी शिकायती तो करेगी तो शाम सुन्दर से गोपी ने मिया ते शिकायत करी मैया ने कहीं क्यों लाला ऐसी रिठाई करें ऐसो दंड काम करें ऐसो पद्रव करें शाम सुन्दर बोले देख मैया देखो री ये शोदा मैया मेरो नाकसूर है हाथ मेरे छोटे-छोटे छीकों बढ़ो दूर है मैया तुई बता मैं छोटा सो तिरो लाला इतना उचो छीको मेरे छोटा छोटा हाथ अभी तो मेरो पूरो शरीर को कद भी बड़ा छोटा सो है मैं काँटे छीक है पे पहुंच जाऊंगो तो फिर घर में जो दूद दही फेलो वो कौन ने करो यदो शामसंदर बूले गर में बिलय गुसी वाको उतपात है यह के गर में कोई बिल्ली गुस गई होगी और यह मेरो नाम लगा रही है जूठी है लाख दियो शाम दिन रात करे, भक्तों के घर तुतला कर बात करे, माखन को चोर कहावे दीना नाथ है, देही की मटुकिया में काहे डालो हाथ है, माखन को चोर को दीना नाथ दीन बंदु कहला रहा है, घर घर में ये सब लीलाएं हुई, ब्रज का कोई घर कोई गाव ऐसा नहीं बचा, जहां शिठागुर जी ने लीला नकी वह, घर घर लीलाओं से चिनने थै, घर घर लीलाओं से चिनने थै, गोपी जन आ रहे हैं शिकायत करवे अरी मैया कस्त्वम बलानुजा हत्वमी हो कि ममंदर शंकया देख सुन कलिया ने मेरे घर में कहा कियो घर में आके चुपचाप चोरी कर रहे हैं मैंने कही अरे कौन है छोरा तू कौन है तो मेरी तरफ देख वे लगो तू मोकु जाने नहीं गोपी ने पूछी कौन है तू बलानुजा मैं दावजी को छोटो भईया हूँ अरे तो सीधो सीधो नाम नहीं बता सके मैंने तेरे बड़े भईया को नाम नहीं पूछो तू कौन है अरे गोपी तू जाने नहीं मैं नंद बाबा को छोटो छोड़ा हूँ अरे फिर वोई बाइ मैंने बाप को नाम पूछो मैं तेरो नाम पूछ रहीं तू कौन है अरी गोपी सबरो ब्रज मोकू दाउजी को छोटो भईया कहके ही जाने क्यों दाउजी जैसे सीधे साधे हैं ना वैसो ही सीधो साधों मैं भी हूँ बहुत बड़ो दाउजी को नाम और बदनाम कर दो तो एक बात बता दाउजी के छोटे भईया तू मेरे गर में क्यों आयो शाम संदर ऐसे गर की दीवार देख रहे हैं जैसे पहली बार आएं नहीं अरी गोपी ये तेरो घर है मम मंदिर शंक हरे राम राम आज तो दोको है अरे तो अपने गर में कोई नहीं करें तू करके क्यों खा रहे हो चोडी नहीं कर रहे हो हमारे गर तो लाला चेंटी हाथ पे बीन दी जाए तेरे मौ पे लगो गयो है चान संदर बोले तू नाई जाने एक चैंटी चड़ते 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 मौ पे आ गई और मौते चैंटी को हटायो तो दही मौ पे भी लग गयो तो यह मेरो कुंसा दोश है अब देख ज्यादा गुसा तो करे में ऐसो समझ ले आज तेने एक ब्राह्मन को गर में बोजन करा दियो अब दक्षना दे रही हो तो दे नहीं में जाँ अच्छ अभी तो दक्षना और चाहिए गोपी दड़ पड़ी कनिया को पकड़ देगो आज अच्छी सी मैया ते दक्षना दे लवाँगी तेर आज रंगे हाथ लाला को ले जाँगी मैया को दखाऊंगी मैया माने नहीं कैसे हमारों लाला चोरी कर सके आज लेकर